नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जयराम महतो को रांची सिविल कोर्ट से अंतरिम राहत। गिरिडीह से निर्दलीय उम्मीदवार जयराम महतो को रांची सिविल कोर्ट से अंतरिम राहत मिली है। अदालत ने इस मामले में जयराम महतो के खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक लगा दी है। अदालत ने मामले में पुलिस से केस डायरी कोर्ट में प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। बता दें, पिछले दिनों नामांकन के दौरान पुलिस जयराम महतो को गिरफ्तार करने पहुंची थी, लेकिन वे चकमा देकर वहां से निकल गए थे। जयराम महतो एक मई को नामांकन के बाद डीसी कार्यालय व पिंडरा जोरा स्थित सभा स्थल पर गिरफ्तारी देने के आरोपित हैं। उन्होंने अग्रिम जमानत के लिए आवेदन बोकारो व्यवहार न्यायालय में दिया है। मंगलवार को इस पर सुनवाई हुई। वहीं दीपक कुमार रवानी ने भी अग्रिम जमानत के लिए आवेदन दिया है। मामले में जेल भेजे गए तीन आरोपितों में रिजवान अंसारी, फरजान खान और संजय महतो की जमानत सुनवाई के बाद अदालत ने मंजूर कर ली है। सत्ता में आने पर लागू करेंगे सरना धर्मकोड राहुल गांधी। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि केंद्र में यदि इंडिया गठबंधन की सरकार बनी तो जनगणना में सरना धर्म कोड लागू किया जाएगा। इस दौरान उन्होंने केंद्र सरकार पर भी हमला बोला और कहा है कि झारखंड सरकार ने सरना कोड के लिए विधानसभा से प्रस्ताव पारित कर केंद्र को भेजा, लेकिन केंद्र सरकार कोई पहल नहीं कर रही है। राहुल मंगलवार को चाईबासा और गुमला के बसिया में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। चाईबासा में राहुल ने जहां झामुमो प्रत्याशी जोबा मांझी को जिताने की अपील की, वहीं बसिया में खूंटी से कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा और लोहरदगा से सुखदेव भगत को वोट देने का आह्वान किया है। पलामू में वज्रपात से तीन बच्चों की मौत। पलामू जिले में वज्रपात की अलग अलग घटनाओं में तीन की मौत हो गई है। मोहम्मदगंज थाना क्षेत्र में एक बच्ची एवं एक किशोर की मौत हुई, जबकि पांकी थाना क्षेत्र में एक बच्चे की मौत की खबर है। सूचना मिलने पर प्रखंड प्रशासन मामले की जानकारी लेने में जुटा है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार मंगलवार दोपहर बाद अचानक से मौसम बदल गया। तेज आंधी के साथ हल्की बारिश हुई, वज्रपात भी हुआ। मौसम विभाग ने वज्रपात को लेकर भी अलर्ट जारी किया था। बता दें, जिले के मोहम्मदगंज अंचल अंतर्गत कोल्हुआ सोनबरसा पंचायत के गाजी बिहरा गांव के लेमुआ टिक्कर टोला निवासी विनोद पासवान की पुत्री साक्षी कुमारी की मौत मंगलवार की शाम वज्रपात से गंभीर घायल होने के बाद हुसैनाबाद अनुमंडलीय अस्पताल ले जाने के दौरान रास्ते में हो गई है। वह अपने घर के बाहर खेल रही थी। रांची में पेड़ गिरने से दो की मौत, तीन की हालात गंभीर। झारखंड में मंगलवार को मौसम का मिजाज बदला। इस दौरान रांची के नामकुम इलाके में आंधी तूफान में विशाल पेड़ वाहनों पर गिर गया। इसमें दो लोगों की मौत हो गई, जबकि तीन लोगों की हालात गंभीर है। इन्हें रिम्स में भर्ती कराया गया। इस सड़क हादसे में कार सवार पूरी तरह सुरक्षित हैं। बता दें, रांची के नामकुम क्षेत्र में मंगलवार की शाम आई आंधी में सड़क किनारे खड़े विशाल पेड़ पास से गुजर रहे कार, स्कूटी एवं दो बाइक सवारों पर गिर गया। इसमें स्कूटी सवार सोनू कुमार साहू, पिता वसंत साहू, बेडवाडी कोदलडी पोखर निवासी की मौत हो गई है, जबकि इलाज के दौरान ज्योति भारती की मौत हो गई, जबकि तीन लोगों को गंभीर अवस्था में रिम्स में भर्ती कराया गया है।
राजमहल से लोबिन हेम्ब्रम ने निर्दलीय भरा पर्चा। राजमहल लोकसभा संसदीय क्षेत्र से मंगलवार को नामांकन के पहले दिन बोरियो से झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में पर्चा दाखिल किया है। लोबिन ने निर्वाची पदाधिकारी सह डीसी हेमंत सती के समक्ष दोपहर दो बजकर अंठावन मिनट पर एक सेट में चार प्रस्तावक के साथ पहुंचकर नामांकन पत्र दाखिल किया है। नामांकन के बाद शाम करीब चार बजे कृषि बाजार मैदान में जनसभा को संबोधित किया। अपने संबोधन में लोबिन ने कहा है कि जो लोग मुझे कम करके आंक रहे हैं, उन्हें चार जून को परिणाम के बाद पछतावा होगा। राजमहल क्षेत्र में उन्हें अपार जन समर्थन मिल रहा है। अपनी जीत पक्की बताते हुए लोबिन ने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने उनकी बात न सुनकर जो भूल की है, इसका खामियाजा पार्टी को भुगतना होगा। Jharkhand की चार लोकसभा सीटों से 22 की उम्मीदवारी रद्द 110 करोड़ की जब्ती। Jharkhand की चार लोकसभा सीट रांची, धनबाद, जमशेदपुर, गिरिडीह के लिए नामांकन खत्म होने के बाद स्क्रूटनी की प्रक्रिया में 22 उम्मीदवारों का पर्चा रद्द हो गया है। यह जानकारी Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने दी है। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया, गिरिडीह संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से सबसे ज़्यादा सात प्रत्याशियों के पर्चे रद्द हुए हैं। सात पर्चे रद्द होने के बाद अब गिरिडीह संसदीय क्षेत्र से कुल अठारह उम्मीदवार मैदान में हैं। अगर बात करें धनबाद संसदीय क्षेत्र की तो तीन प्रत्याशियों का पर्चा रद्द हो गया है। पर्चा रद्द होने के बाद अब चुनावी मैदान में 25 उम्मीदवार मैदान में बचे हैं। वहीं रांची संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से छह लोगों का नामांकन रद्द हो गया है। अब रांची लोकसभा से 27 उम्मीदवारों के बीच चुनावी रस्साकसी होगी। वहीं जमशेदपुर संसदीय निर्वाचन क्षेत्र की बात करें तो छह लोगों का पर्चा रद्द हुआ है। यहाँ अब छब्बीस उम्मीदवार बचे हुए हैं। Jharkhand में 11 मई तक गरज के साथ वज्रपात की आशंका। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदला बदला सा है। कई जगहों पर बारिश व हवाएं चलने से लोगों को राहत मिली है। वहीं इस दौरान गरज व वज्रपात से नुकसान भी पहुंचा है। रामगढ़ समेत कई जिलों में भारी बारिश व ओलावृष्टि हो सकती है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में ग्यारह मई तक राज्य में गरज के साथ वज्रपात की आशंका जताई है। इस दौरान हवाएं भी तेज चलेंगी। मौसम में बदलाव से लोगों को चिलचिलाती धूप व हीट वेव से राहत तो मिलेगी, लेकिन सतर्क रहने की भी जरूरत है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, Jharkhand के रामगढ़, बोकारो, गिरिडीह, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग व सरायकेला जिले में कहीं कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। राहुल गांधी चाईबासा में बोले, आदिवासी महिलाओं की संवारेंगे जिंदगी। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने मंगलवार को कहा है कि भाजपा की सरकार आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को उनका अधिकार नहीं देना चाहती है। जल, जंगल और जमीन पर आदिवासियों का पहला अधिकार है, लेकिन केंद्र सरकार उन्हें इनसे वंचित रखना चाहती है। इसलिए नरेंद्र मोदी सरकार संविधान को खत्म करना चाहती है। इस संविधान को बचाने के लिए हमारे नेताओं ने कुर्बानी दी है। इस संविधान से ही आपको शिक्षा, इलाज, नौकरी समेत अन्य अधिकार मिलते हैं, इसलिए इसे बचाना जरूरी है। इंडिया गठबंधन संविधान को खत्म नहीं करने देगा, हम आपका अधिकार दिला कर रहेंगे। इसके लिए यह चुनाव जरूरी है। Jharkhand में चंपई सोरेन के नेतृत्व में इंडिया गठबंधन की सरकार इसके लिए संघर्ष कर रही है।
मोदी सरकार की नज़र आपकी जमीन, जंगल और जल पर है, वहीं इसे अंबानी और अदानी को देना चाहती है। राहुल गांधी चाईबासा के टाटा कॉलेज परिसर में इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी जोबा मांझी के समर्थन के सभा को संबोधित कर रहे थे। बाबूलाल ने सीएम चंपाई को लिखी चिट्ठी, गोपनीय पत्र की सीबीआई से जांच कराने की मांग। Jharkhand बीजेपी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने ईडी द्वारा जब्त 35 करोड़ की राशि मामले में मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन को पत्र लिखा है। इस पत्र में बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय द्वारा मुख्य सचिव को लिखे गए गोपनीय पत्र की प्रति ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव के कर्मचारी के घर से मिली है। उन्होंने कहा है कि यह एक गंभीर मामला है कि कैसे एक गोपनीय पत्र निजी सचिव के कर्मचारी के आवास से मिला है और इसकी जांच कराने की मांग की है। आपको बता दें कि सोमवार को Jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल के सहायक जहांगीर के आवास में छापेमारी की गई। छापेमारी के दौरान ईडी ने कुल 35 करोड़ की नकद राशि जब्त की है। वहीं एक सहायक के यहाँ इतनी बड़ी मात्रा में कैश जब्त होने से पूरे देश में यह चर्चा का विषय बना हुआ है। लातेहार से हथियार का भय दिखाकर लूटपाट करने वाले दो गिरफ्तार। Jharkhand के लातेहार जिले में हथियार का भय दिखाकर लूटपाट व छिनताई करने वाले गिरोह के दो अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से तीन भरठुआ बंदूक व एक देसी पिस्तौल बरामद की गई। इस आशय की जानकारी पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने मंगलवार को आयोजित प्रेस वार्ता में दी है। बता दें, लातेहार के एसपी अंजनी अंजन ने बताया कि गिरफ्तार अपराधियों में पप्पू कुमार सिंह, पिता सरजू सिंह और सोनम सिंह उर्फ बसंत सिंह, पिता जितेंद्र सिंह शामिल हैं। गुप्त सूचना मिली थी कि हथियार के साथ कुछ लुटेरों किसी घटना को अंजाम देने वाले हैं। जमशेदपुर में अपराधियों ने की फायरिंग, दो युवक घायल। जमशेदपुर के सोनारी में फायरिंग की घटना में दो लोगों के घायल होने की खबर है। इस घटना में अभय और सूर्य हेम्ब्रम नामक युवक के घायल होने की खबर है। फायरिंग की इस घटना से आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई है। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस जांच में जुट गई है। आपको बता दें कि फायरिंग की घटना कहीं न कहीं बताती है कि अपराधियों के हौसले बुलंद हैं। जानकारी के मुताबिक गोली लगने के बाद घायलों को टाटा मेन हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। बिष्टुपुर स्थित सीएच एरिया में मंगलवार की दोपहर आरोपी आकाश सिंह उर्फ बाटला ने अभय गोप और सूर्य हेम्ब्रम नाम के दो युवकों को गोली मार दी है। गुमला में गरजे राहुल गांधी, बीजेपी को बताया आदिवासी विरोधी। राहुल गांधी ने गुमला में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि बीजेपी के नेता संविधान खत्म करने की बात कर रहे हैं। राहुल ने आदिवासियों की बात करते हुए कहा है कि जल, जंगल, जमीन के मालिक आप हैं। आदिवासियों के बच्चे सभी विभागों में स्थान मिले, ये कांग्रेस का लक्ष्य। बीजेपी पूंजीपतियों को जल, जंगल, जमीन सौंप देना चाहती है। कांग्रेस आदिवासियों के हित की रक्षा करना चाहती है। बीजेपी ने रेलवे के निजीकरण करने की साजिश रची। बीजेपी की सरकार के ऊपर पूंजीपतियों के लिए काम करने का आरोप लगाया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा है कि बीजेपी ने 22 लोगों के 16 लाख करोड़ रुपए दे दिए।
गिरिडीह में आईआरबी जवानों से भरी बस पलटी, एक की मौत, दस घायल। झारखंड के गिरिडीह जिले के बगोदर थाना क्षेत्र झरी पुल घाघरा कॉलेज के समीप मंगलवार की दोपहर आईआरबी जवानों से भरी बस असंतुलित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इसमें एक जवान की मौके पर ही मौत हो गई, करीब दस जवान घायल हो गए। मृतक जवान की पहचान विकास भगत के रूप में की गई है। सभी आईआरबी के जवान हैं जो गिरिडीह से गढ़वा जा रहे थे। इसी दौरान बस असंतुलित होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। इस बाबत बताया जाता है कि शिखर ट्रेवल्स नामक बस जो कि जीटी रोड डुमरी की तरफ से बगोदर आ रही थी, तभी बस का चालक एक बाइक को बचाने के क्रम में असंतुलित होकर डिवाइडर में चढ़ गई और बस का टायर फटने से सीधी सड़क पर जाकर पलट गई। चमरा लिंडा को झामुमो ने पार्टी से किया सस्पेंड। झामुमो ने बागी नेताओं पर कार्रवाई करना शुरू कर दिया है। खूंटी सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ने वाले बसंत लौंगा के बाद अब पार्टी ने विधायक चमरा लिंडा पर कार्रवाई की है। उन्होंने बिष्णुपुर विधानसभा क्षेत्र के इस विधायक को सस्पेंड कर दिया है। गौरतलब है कि चमरा लिंडा ने लोहरदगा लोकसभा सीट से नामांकन दाखिल कर दिया है, जबकि उस सीट से इंडिया गठबंधन ने कांग्रेस के सुखदेव भगत को प्रत्याशी बनाया है। झामुमो के केंद्रीय कमेटी ने बिष्णुपुर विधानसभा चमरा लिंडा को पार्टी से निलंबित कर दिया है। इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी गई है। एक कार्रवाई पार्टी अध्यक्ष शिबू सोरेन के निर्देश के आलोक में की गई है। देवघर से बेंगलुरु हवाई सेवा एक जून से शुरू। देवघर से बेंगलुरु की हवाई सेवा एक जून से शुरू हो जाएगी। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया व डीजीसीए ने इंडिगो को देवघर बेंगलुरु हवाई सेवा का स्लॉट दे दिया है। इंडिगो के अनुसार बेंगलुरु से फ्लाइट सुबह दस बजकर बीस मिनट में टेक ऑफ करेगी और दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट पर देवघर एयरपोर्ट लैंड करेगी। देवघर एयरपोर्ट से वापस यह फ्लाइट एक पंद्रह पर टेक ऑफ करेगी और पंद्रह बजकर चालीस मिनट पर बेंगलुरु एयरपोर्ट पर लैंड करेगी। कुल अढ़ाई घंटे का यह सफर होगा। शुरुआत में देवघर से बेंगलुरु का किराया छः हज़ार रुपये निर्धारित किया गया है। देवघर में बेंगलुरु की हवाई टिकट की बुकिंग आठ मई से भी शुरू हो जाएगी। आठवीं तक स्कूलों को पुनः खोलने की मांग तेज। झारखंड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन जिला इकाई दुमका के प्रतिनिधिमंडल ने जिला सचिव करुण कुमार राय तथा अध्यक्ष इंग्नेशिया मुर्मू के नेतृत्व में जिला शिक्षा अधीक्षक तथा जिला उपायुक्त कार्यालय पहुंचकर मौसम में सुधार तथा तापमान में गिरावट को देखते हुए तत्काल वर्ग प्रथम से अष्टम कक्षा को वापस लेने तथा सभी विद्यालयों में कक्षा पुनः आरंभ करने की मांग की है। पदाधिकारियों द्वारा यह निर्देश दिया गया है कि 8 मई से अगले आदेश प्राप्त होने तक सभी विद्यालय संचालक अपने अपने विद्यालयों में वर्ग नर्सरी से अष्टम तक की कक्षा को स्थगित रखेंगे। अन्यथा की स्थिति में आदेश की अवहेलना होने पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
तीन माह में कमीशन से जमा किए थे 35 करोड़। ईडी ने मंत्री आलमगीर आलम के पीए संजीव लाल के सहायक जहांगीर आलम और मुन्ना सिंह के ठिकानों से पैंतीस पॉइंट दो तीन करोड़ रुपए बरामद किया था। ईडी जांच में आए तथ्यों के मुताबिक जहांगीर के गाड़ी खाना स्थित फ्लैट से जो इकतीस करोड़ रुपए बरामद किए गए थे, वह महज तीन माह में जमा किए गए थे। फ्लैट की खरीद भी कुछ माह पूर्व जहांगीर के नाम पर सिर्फ इसलिए की गई थी ताकि यह पैसों को रखा जा सके। धन्यवाद।